दोस्तों, क्या आप लोगों को पता है अगर कोई लड़का किसी लड़की का पीछा करता है तो लड़की के एक बार पुलिस कंप्लेन करने से उस लड़के पर dhara 354d के तहत एक मुकदमा दर्ज होगा, जिसके अंदर उस लड़के को तीन साल तक की जेल होगी, प्लस उसे पाँच सौ रुपये जुर्माना देना पड़ेगा। और ये जो ऑफेंस है ये मतलब ऐसा नहीं है कि इसके अंदर जमानत नहीं होगी, इसमें जमानत मिल जाती है। और अगर जमानत मिलने के बाद लड़का वही वही दोबारा करता है, मतलब किसी का पीछा करता है, तो उसे पाँच साल तक की सज़ा सुनाई जाएगी और जुर्माना दिया जाएगा। Thank you. आपको पता है कोई भी शॉपकीपर आपको एमआरपी से ज़्यादा का प्राइस लगा के किसी भी चीज़ को नहीं बेच सकता। ऐसा करने पर उस पर section 36 Indian Metrology act के तहत एक मुकदमा दर्ज हो सकता है। ऐसे अनेक कानून जानने के लिए मेरे चैनल को लाइक कीजिए, फॉलो कीजिए। दोस्तों, आप लोगों को पता है अगर कोई व्यक्ति आपको गाली दे देता है, आपकी इंसल्ट कर देता है, जिससे समाज की शांति भंग हो जाती है, ऐसी कंडीशन में आप क्या कर सकते हैं? मैं बताता हूँ। ऐसी कंडीशन में आप उस पर एक एफआईआर कर सकते हैं जो ipc के section 504 के तहत दर्ज होगी। इसके अंदर क्या होगा, जिस व्यक्ति ने गाली दी है उसको दो साल तक की सजा होगी, प्लस उस पर पेनल्टी लगेगी, उसको फाइन देना पड़ेगा, ठीक है। लेकिन अगर कोई व्यक्ति अपने फ्रेंड सर्कल में मजाक में ऐसा गाली दे रहा है, उसकी कोई गलत इंटेंशन नहीं है, अगर कोई ऐसी कंडीशन में गाली दे रहा है, मजाक कर रहा है, तो वो ऐसी कोई भी धारा उस पर नहीं लगेगी। ऐसी जानकारी के लिए मेरे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। Thank you. दोस्तों, आप लोगों को पता है अगर कोई भी व्यक्ति पब्लिक प्लेस के अंदर जाके कोई भी अश्लील हरकत करता है या फिर किसी को गंदे इशारे करता है या फिर कोई भी ऐसी अश्लील एक्टिविटी करता है ना जिससे समाज को एक बुरा असर पड़े, ऐसी कंडीशन में क्या कर सकते हैं? ऐसी कंडीशन में आप उस पर एक एफआईआर कर सकते हैं जो होगी ipc के अंडर सेक्शन 294 के तहत। इसमें क्या होगा, इसमें उस व्यक्ति को तीन महीने तक की जेल हो सकती है, प्लस उसको जुर्माना भी होगा। ऐसी अनेक कानून जानने के लिए मेरे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.